एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोज आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका translation गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Junior English Translation के exercise एक सौ सोलह के सॉल्यूशन को। Friends, इसमें जो है वो आपको मेनली फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस है और फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस का स्ट्रक्चर होता है। आपको शैल या विल लगाएंगे, फिर बी लगाएंगे और फिर भी फोर वर्ब का चौथा रूप यानी I N G वाला रूप यानी प्रेजेंट पार्टिसिपल रूप हम इसमें लगाएंगे। तो चलिए तो अब शुरू करते हैं और जानते हैं। तो सबसे पहला है मैं खाता रहूँगा, I shall be eating. हम लोग दौड़ते रहेंगे, we shall be running. याद रखेंगे रनिंग में डबल एन होता है, रन में जब I N G लगाएंगे डबल एन हो जाएगा। तुम पढ़ते रहोगे, you will be reading. वह खेलता रहेगा, he will be playing. वे लोग टेलीविज़न देखते रहेंगे, they will be watching the television. इसमें दो बात याद रखेंगे, एक तो टीवी देखने के लिए सी या लुक बिल्कुल नहीं कर सकते, है ना। वैसे मैं बता दूं सी लुक वॉच तीनों का मतलब देखना होता है, इसको ध्यान से समझ लेंगे, बहुत कम जगह मिलेगा, बहुत कम लोग बताएंगे। सी मीन्स देखना, जो भी चीज़ आंखों के सामने आए उसे सामान्य रूप से देखना। फॉर एग्जाम्पल, आप अपने घर से कोचिंग जाते हो, रास्ते में सैकड़ों हजारों चीज़ें आपके नज़र आती है, वो रोज़ का रूटीन होता है, उस पर गौर नहीं करते, आँख में आए, आंखों के सामने आया इसलिए आपने देखा। दूसरा होता है लुक, वो होता तो ये आपने क्या किया तो केवल आँख से देखा। लुक जो होता है वो आँख से और दिमाग से देखना, जैसा कि क्लास में होता है। क्लास में टीचर बोलते हैं लुक एट the board, क्यों बोलते हैं? यानी ध्यान से देखो, दिमाग भी देखना है। रास्ते में जो हम देख रहे हैं हर चीज़ पे दिमाग नहीं, हाँ कोई हंट कर जाता है कि अच्छा ये चीज़, तो फिर कुछ अलग सा चीज़ हो फिर वो, या कोई जान पहचान का आदमी हो तो अलग रिएक्शन है, तो नॉर्मल हो गया वो सी है। फिर लुक वही जो बोर्ड पे इसीलिए कहा जाता है कि लुक एट the board, तो यहाँ पर आँख और दिमाग दोनों से, और वॉच जो होता है दिल दिमाग आँख तीनों से। इसीलिए टीवी देखने में कोई भी मस्ट वॉच मस्ट वॉच लिखा रहेगा, क्योंकि याद कीजिए जब आप टेलीविज़न देखते हैं या कोई सिनेमा देखते हैं तो क्या होता है, या मोबाइल देखते हैं, आपका दिल दिमाग और आँख, आँख तो वहाँ होगा ही, दिमाग भी वहाँ, अच्छा ये हाँ जी, अच्छा ये ऐसे जा रहा है, अच्छा ये हो रहा है टीवी, अच्छा, और दिल भी उसमें लगा रहता है, उसमें आप कुछ सोचेंगे भी नहीं। अन्यथा क्या होता है, सामान्य रूप से कोई पूजा करने भी बैठता है ना तो उसका ध्यान थोड़ा इधर उधर चला जाता है, बट वो जब वो टीवी देखता है, कोई फिल्म देखता है, मूवी देखता है, तो वो दिल दिमाग आँख उसका तीनों वहाँ पर रहता है, उसी को वॉच कहते हैं। तो टीवी को माना जाता है कि वॉच, इसीलिए वॉच है। चलिए बाकी द भी लगा देंगे तो अच्छा रहेगा किसी खास टेलीविज़न को। मोहन नहीं लगाएंगे तो इसका मतलब टेलीविज़न को देख रहे हैं, टेलीविज़न ऑफ है और आप देख रहे हैं, इसलिए द लगा दीजिए, खास हो जाएगा। मोहन तैरता रहेगा, मोहन will be swimming, इसमें भी ध्यान रखेंगे डबल एम होगा। वह नहीं खेलता रहेगा तो विल और बी दो हेल्पिंग वर्ब होते हैं, नॉट लगाने का रूल मैं बता चुका हूँ, पहले हेल्पिंग वर्ब के बाद रख देंगे, यानी he will not be playing. मैं इंतजार नहीं करता रहूँगा, I shall not be waiting.
वे लोग काम नहीं करते रहेंगे, they will not be working. वैसे बनाने को they will not be doing work भी कर सकते हैं, लेकिन वो करना चाहिए तब जब यह काम वह काम रहे, this work that work रहे, तब जा कर के, अन्यथा सीधा काम करना है तो वर्किंग ज़्यादा बढ़िया रहेगा। मैं नहीं सोता रहूँगा, I shall not be sleeping. क्या आप दौड़ते रहेंगे, will you be running. ध्यान रखेंगे, फिर से मैं कह रहा हूँ, रनिंग में डबल एन लगा देंगे, वही होता है, नहीं लगाएंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। फिर है क्या मैं खेलता रहूँगा, शैल I be playing. क्या आप सोते रहेंगे, will you be sleeping. क्या वे लोग खड़े नहीं रहेंगे, will they not be standing. फिर है क्या वे लोग इंतजार नहीं करते रहेंगे, will they not be waiting. कि वह क्या करता रहेगा, ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन। देखिए इसमें चारों आ गए, affirmative, negative, interrogative, negative interrogative, बल्कि चार क्या पाँच कह ले, और डब्ल्यू एच भी आ रहा है, डब्ल्यू एच निगेटिव छः के छः स्ट्रक्चर आ गए, है ना। Why will he be, वह क्या करता रहेगा, यहाँ एक मिस्टेक हो गया है, वाट हो जाएगा ना, वह क्या करता रहेगा, what will he be doing. मैंने यहाँ पर ये वाई टाइप कर दिया। आप क्यों तैरते रहेंगे, why will you be swimming. वह कहाँ पढ़ता रहेगा, where will he be reading. ठीक है, आप क्यों प्रतीक्षा करते रहेंगे, why will you be waiting. और लास्ट में डब्ल्यू एच निगेटिव भी आ गया कि वे लोग काम क्यों नहीं करते रहेंगे, why will they not be working. इस प्रकार से इसमें टोटल ट्वेंटी थे। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगा। फिर भी कोई कन्फ्यूज़न हो तो हमें कमेंट करें, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूँगा। साथ में कमेंट में हमें बताएं हमारे वीडियोज़ आपको कैसे लगते हैं। यदि वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कर दें, ना पसंद आए तो डिसलाइक कर दें, कुछ तो करें। साथ में यदि चैनल पे नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी प्रकार से grammar एंड translation के वीडियो जब भी बने तो वो सीधा आपके पास पहुंच सके। हाँ, इसके लिए नोटिफिकेशन बेल में ऑल को ज़रूर प्रेस कर दें, और आप इससे क्या होगा कि आपको पहले के वीडियोज़ भी ढूंढने में आसानी होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.